Hello friends, welcome to electrical concept. दोस्तों, आज का ये वीडियो में हम डिस्कशन करेंगे एमसीबी क्या है, एमसीबी कितने प्रकार का है और कौन सा प्रकार का एमसीबी कहाँ यूज़ करना चाहिए। दोस्तों, इसलिए वीडियो को आप स्टार्ट से एंड तक पूरा देखना। और दोस्तों, अगर फर्स्ट टाइम आप ये चैनल देख रहे हैं तो प्लीज़ मेरा चैनल को पहले सब्सक्राइब कर दीजिए। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो। दोस्तों, एमसीबी क्या है? एमसीबी एक इलेक्ट्रिकल प्रोटेक्शन डिवाइस है जो सर्किट को ऑटोमेटिकली ओपन करता है जब भी उसमें रेटिंग करंट से ज़्यादा करंट फ्लो करता है। ठीक है दोस्तों, तो ये क्या करता है, सर्किट से अगर रेटेड करंट से ज़्यादा करंट फ्लो करता है तो उसको सर्किट को अपने आप ओपन कर देता है, मतलब वो ट्रिप हो जाता है। नेक्स्ट आएगा दोस्तों, हम एमसीबी क्यों यूज़ करते हैं। जैसे कि आपको मालूम है एमसीबी हम लोग का इक्विपमेंट का प्रोटेक्शन के लिए यूज़ करता है, बट कौन सा प्रोटेक्शन के लिए यूज़ करते हैं दोस्तों? उसका आंसर है एक ओवरलोड प्रोटेक्शन के लिए, दूसरा शॉर्ट सर्किट प्रोटेक्शन के लिए। ओवरलोड प्रोटेक्शन क्या होता है दोस्तों? जब भी एक सर्किट में उसका रेटेड करंट से ज़्यादा करंट फ्लो करता है तो एमसीबी का जो रेटेड करंट से ज़्यादा करंट फ्लो करेगा तो एमसीबी ट्रिप हो जाएगा। उसी तरह जब शॉर्ट सर्किट क्या होता है दोस्तों, हमारा जो फेज और न्यूट्रल अगर शॉर्ट हो जाता है तो उसमें ह्यूज अमाउंट का करंट फ्लो करने लगता है, तो एमसीबी का रेटेड करंट से ज़्यादा हो जाता है, वो एमसीबी ट्रिप हो जाता है, तो हमारा इक्विपमेंट जो है वो प्रोटेक्ट मिल जाता है, उसको प्रोटेक्शन हो जाता है इक्विपमेंट का। ठीक है दोस्तों, उसका और एक क्वेश्चन आएगा दोस्तों, बट कितना करंट ज़्यादा होने पर ट्रिप करेगा? ठीक है दोस्तों, तो इसके लिए उसका जो ट्रिपिंग कर्व के हिसाब में एमसीबी को डिवाइड किया हुआ है, A type, B type, C type, D type और जेड टाइप और के टाइप। दोस्तों, तो हम एक एक जानेंगे ए टाइप क्या होता है, बी टाइप क्या है। दोस्तों, ए टाइप का जो एमसीबी है वो उसका क्या होता है, उसका रेटेड करंट से अगर two to three times current ज़्यादा फ्लो करेगा तभी वो ट्रिप करेगा। दोस्तों, सपोज आपने दस एम्पेयर का एमसीबी लगाया है और वो सर्किट में दस से ज़्यादा बीस एम्पेयर का करंट फ्लो करने लगा तो एमसीबी ट्रिप कर जाएगा, तब तक वो ट्रिप नहीं करेगा। इसलिए दोस्तों ये हम कहाँ यूज़ करते हैं, ये इतना कम टाइम पे वो ट्रिप होता है, इसीलिए उसको हम लोग सेंसिटिव एप्लीकेशन के लिए ये ज़्यादा करके E S M C B use होता है। दूसरा दोस्तों आ गया दूसरा बी टाइप है। बी टाइप कहाँ यूज़ करते हैं दोस्तों और बी टाइप कैसे काम करता है दोस्तों? बी टाइप एमसीबी में अगर आपका रेटेड करंट से three to five times current flow करता है तो वो ट्रिप करता है। इसीलिए B type MCB domestic house wiring और लाइटिंग के लिए हम लोग घर पे यूज़ कर सकते हैं दोस्तों। उसके बाद आता है सी टाइप। सी टाइप में क्या होता है दोस्तों, सी टाइप में five to ten times rated current से ज़्यादा होगा तो वो एमसीबी ट्रिप करेगा। ये ज़्यादातर दोस्तों कमर्शियल यूज़ करते हैं, कमर्शियल ऑफिसेस वगैरह, कमर्शियल मॉल वगैरह में जो लाइटिंग वायरिंग होता है उसके लिए ज़्यादातर वो यूज़ करते हैं दोस्तों। उसके बाद आता है डी टाइप। डी टाइप में क्या होता है अगर डी टाइप में टेन टू ट्वेंटी टाइम्स का रेटेड करंट होगा तभी वो ट्रिप करेगा। इसलिए दोस्तों ये ज़्यादा करके मोटर, एक्सरे, वेल्डिंग मशीन वगैरह यूज होता है, क्योंकि मोटर का क्या होता है ना, वो ये, ये सब मशीन का क्या होता है, स्टार्टिंग करंट काफ़ी ज़्यादा होता है, तो स्टार्टिंग करंट वो संभालेगा, उसके बाद ज़्यादा करंट होगा तभी वो ट्रिप करेगा। अगर ये डी टाइप के जगह हम लोग बी टाइप या ए टाइप लगा देंगे तो मोटर के लिए, तो वो तुरंत ट्रिप मार जाएगा, इसीलिए वो चालू नहीं हो पाएगा मोटर। इसीलिए इसको डी टाइप का हमेशा मोटर वगैरह में यूज़ करना चाहिए। दोस्तों नेक्स्ट आता है के टाइप। के टाइप कहाँ यूज़ करते हैं दोस्तों? अगर उसका करंट रेटिंग जो है एट टू ट्वेल्व टाइम्स हो जाएगा करंट रेटिंग का, तो वो ट्रिप करेगा। ये नॉर्मली डी टाइप से जैसा है, बट ये थोड़ा आ, मतलब थोड़ा सा उससे कम है। वो टेन टाइम्स में ट्रिप होता था, वो ये एट टाइम्स से ट्रिप होता है। ये भी हम लोग मोटर्स के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद आता है दोस्तों जेड टाइप। जेड टाइप में क्या होता है, two to three times of rated current में ये भी ट्रिप होता है। ये सिमिलर टू ए टाइप है, जो सेंसिटिव प्रोटेक्शन के लिए हम लोग यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों अगर एमसीबी को उसका नंबर ऑफ पोल्स के हिसाब में डिवाइड करेंगे तो single pole MCB, double pole MCB, three pole MCB, three pole neutral MCB और फोर पोल एमसीबी। दोस्तों सिंगल पोल, डबल पोल ये सिंगल फेज के लिए हम लोग यूज़ करते हैं टू फोर्टी वोल्ट के लिए, और थ्री पोल वाला थ्री पोल न्यूट्रल और फोर पोल हम लोग फोर फोर्टी वोल्ट यानी कि थ्री फेज के लिए हम लोग यूज़ करते हैं। दोस्तों ये वीडियो में मैंने आपको ये बताया एमसीबी क्या होता है, उसका कितना टाइप्स का है और कौन सा टाइप का एमसीबी कहाँ यूज़ करना चाहिए। दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा पहले सब्सक्राइब कर दीजिए, आपके फ्रेंड सर्कल में शेयर कीजिए और बहुत सारी कमेंट्स लिखिए। Thank you for.